नमस्कार दोस्तों तो आज हम लोग जो है बहुत ही काम के टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। और ये काम का टॉपिक है क्योंकि आपको पता चल चुका है कि जो है मार्च एंडिंग हो चुकी है, जुलाई आने वाला है और जो है 2024 का आईटीआर भरने का टाइम आ चुका है मेरे दोस्तों। और आपको जो है एक अप्रैल 2023 से लेकर के 31 मार्च 2024 का जो है आईटीआर आपको फ़ाइल करना है, ठीक है। तो आज हम लोग इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। मेरा नाम है Akash Ahuja. अब आप पूछेंगे कि आप सर हमको आईटीआर क्यों बता सकते हो, आपने ऐसा क्या किया है जीवन में? तो मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने जो है सीए किया है, ठीक है, I am a chartered accountant. उसके बाद मैंने जो है एलएलएम किया है, मास्टर्स इन लॉ, ठीक है। मेरी हैंड राइटिंग पे मत जाओ, वो डॉक्टरों वाली है। मैंने जो है एलएलबी किया है, क्योंकि मैंने एलएलएम किया है, आपको पता चल गया होगा कि मैंने एलएलबी भी किया है। उसके अलावा मैंने एमकॉम किया है, मास्टर्स इन कॉमर्स। उसके बाद बीकॉम तो आपको पता है, स्वाभाविक सी बात है, क्योंकि मैंने एमकॉम किया है। इसके अलावा, इतने कोर्सेज के अलावा मैंने जो है एमबीए किया है, मैदा बेसन और आटा नहीं, मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, ये मैंने किया है। इसके अलावा जो है मेरा पीएचडी अभी जो है उसका एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर है, ठीक है। तो ये भी अपन होपफुली जल्दी कर लेंगे। उसके अलावा I am a UPSC aspirant. Aspirant web series तो आपने देखी होगी, उसमें से मैं भी एक बच्चा हूँ जो यूपीएससी की तैयारी कर रहा है। तो ये सब छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं ये मेरे बारे में आपको मैंने बता दी। अब जो है हम लोग बात करते हैं फटाफट फटाफट कि आईटीआर हम लोग कैसे क्या फाइल कर सकते हैं 2024 का। तो ये वाला वीडियो जो है ये बहुत छोटा सा हम लोग बनाएंगे। हम लोग बनाएंगे ITR-1 के बारे में, जो हम लोग को पता है कि ITR-1 जो है सबसे बेसिक सैलरी वाले लोग जो है ITR-1 file करते हैं। सैलरी वाले, सैलरी वाले यानी जो जॉब करते हैं। अब जॉब कौन करता है आपको पता है, बिजनेस कौन करता है आपको पता है। तो जिसमें से जॉब वाले हैं ये ITR-1 file करते हैं। इनको balance sheet, profit and loss कुछ नहीं बनाना पड़ता। सिंपल सिंपल अपनी सैलरी डालो फॉर्म 16 से और अपनी बैंक स्टेटमेंट से चेक करके उसको फाइल कर दो गवर्नमेंट को। टीडीएस अगर आपने पे किया है और वो आपके इनकम टैक्स से ज़्यादा है तो आपको रिफंड आ जाएगा, अगर नहीं तो फिर आपको जो है पैसा भरना पड़ेगा, वो चालान के रूप में आप पे कर सकते हो। तो हम लोग जो है आज जानेंगे ऐसे ही कि आप आईटीआर जो है वो कैसे फाइल करोगे ITR-1, क्योंकि ये वीडियो जो है स्पेसिफिक हम लोग जॉब वालों के लिए बना रहे हैं, ठीक है।
यहाँ तक का कंटेंट आपको क्लियर है। अब हम लोग जो है क्रोम पे जाने वाले हैं। क्रोम पे जाने के बाद ये हमारा होम स्क्रीन आ गया। होम स्क्रीन में हमारा क्रोम ये रहा। क्रोम पे जाने के बाद हम जो है फटाफट से यहाँ क्या है, अरे मेरा नाम सर्च किया हुआ है, ये मैं नहीं हूँ। इसके बाद हम लोग जो है आईटीआर डालेंगे तो हमारे सामने जो है इनकम टैक्स की वेबसाइट खुल जाएगी, ठीक है। इनकम टैक्स की जो है वेबसाइट कुछ इस तरीके से दिखती है। अभी नया पोर्टल आ गया है, पहले जो था ये पोर्टल काफ़ी अलग था, अभी उन लोगों ने काफ़ी डेवलप कर लिया है इसको। तो हम लोग जो है लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे जाने के बाद जो है आपको पता है आईटीआर फाइल करने के लिए आपके पास आपका पैन कार्ड होना ज़रूरी है, ठीक है। क्या ज़रूरी है? पैन कार्ड। पैन कार्ड का नंबर आपको या तो आधार कार्ड या पैन कार्ड ये आपको डालना है। हम लोग जो है यहाँ पे सपोज़ मेरा वाला पैन कार्ड डालेंगे, ठीक है। ये मैं बाद में हाइड कर दूंगा, आपको दिखेगा नहीं। अरे वाह, कंटिन्यू का ऑप्शन ही नहीं आ रहा मेरे इसमें। हाँ अब आ गया। चलिए अब कंटिन्यू करने के बाद हम लोग जो है यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे। क्या चाहते हो आप, मैं पासवर्ड आपको दिखाऊं? इस पर क्लिक कर दूं? नहीं। कि कर दूं? नहीं, ठीक है, नहीं करना चाहिए क्लिक। तो मेरा पासवर्ड जो है वो मेरा पासवर्ड है, उससे आपका कोई लेना देना नहीं। मैंने पासवर्ड जो, अरे ये तो विजिबल हो रहा है, ठीक है, मैं इसको बाद में हाइड कर दूंगा, मैं बाद में इसको हाइड कर दूंगा, नहीं तो आप देख लोगे। गलत पासवर्ड, ऐसा क्या डाल दिया मैंने, अरे ये गलत, फिर भी मुझे तो मेरा पासवर्ड याद है, फिर ये मेरा पासवर्ड गलत क्यों बोल रहा है? मेरे हिसाब से आप लोगों ने देखा है इसीलिए शायद ये इसे गलत बोल रहा है। मैं जो है एक काम करता हूँ, फॉरगेट पासवर्ड पे जाता हूँ, अपनी ईमेल आईडी डालूंगा बी एन के, ठीक है, ईमेल आईडी नहीं, sorry, PAN card ID. PAN card number डालने के बाद मुझे जो है ओटीपी आएगा। ओटीपी मेरे आधार कार्ड के नंबर पे आएगा। जनरेट करना है मुझे ओटीपी, क्योंकि मैं पासवर्ड भूल गया हूँ। इससे आपकी एक नई लर्निंग और हो गई कि अगर आप पासवर्ड भूल गए हो तो आप जो है उसको किस तरीके से वापस ला सकते हो। तो ओटीपी जो है वो मुझे आ चुका है। मैं एक बार ओटीपी चेक कर लेता हूँ। ओटीपी चेक करने के लिए मैं अपने मोबाइल पे गया और मैंने मैसेजेस खोले। मैसेजेस में मुझे ओटीपी दिखा one six nine seven nine four, one six nine seven nine four. मैंने वेरीफाई किया। यहाँ मुझे नया पासवर्ड डालने के लिए बोल रहा है, तो मैं जो है अब यहाँ पे नया पासवर्ड डालूंगा जो आपको मैं नहीं बताऊंगा बिल्कुल भी। आप उस चीज़ के लिए निश्चिंत रहिए कि आपको पता चल जाएगा ये, ठीक है। यहाँ से मुझे मैच होना चाहिए मेरा पासवर्ड, इसीलिए मैं मैच करने की कोशिश करता हूँ। ये जो है ये दोनों पासवर्ड मेरे मैच नहीं हो रहे, तो अब जो है मैं इसे मैच करूँगा। मेरे कीबोर्ड में ना कुछ प्रॉब्लम है, मैं ये दबाता हूँ तो वो दबता है, वो दबाता हूँ तो मैं ये दबता हूँ। हाँ अब देखो, अब सही दबा। अब जो है यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो है ये है आपका, ये आ गया सही। तो अब ये हो जाना चाहिए हमारा पासवर्ड सबमिट। अरे ये तो मेरा प्रीवियस पासवर्ड था, तो मुझे जो है अब नया पासवर्ड रखना पड़ेगा ऐसा जो मेरा प्रीवियस पासवर्ड नहीं था। यहाँ से आपको लर्निंग मिल रही है मेरे दोस्तों कि आपके पुराने पासवर्ड जो है वो आप यहाँ पे नहीं रख सकते जो आपने कभी यूज़ किए हैं। तो आप ऐसा मत सोचिए कि सोचिए कि ये मेरी गलती है, मैं आपको सिखाने के लिए ऐसा कर रहा हूँ ताकि आप भी इससे कुछ सीखें। अब मैंने सबमिट पे क्लिक किया, मेरा पासवर्ड जो है चेंज हो गया है। अब मैं लॉगिन कर सकता हूँ। यहाँ से अब जो है आपका लर्निंग शुरू होता है, मतलब वहाँ से भी शुरू हो ही गया था लेकिन यहाँ से और अच्छे से शुरू होता है। यहाँ से हम लोगों ने कंटिन्यू किया, पासवर्ड डालेंगे जो भी अपन ने रखा था। ठीक है, मैं फटाफट फटाफट डाल देता हूँ। फिर मैंने कुछ गलत किया, फिर मैंने कुछ सही किया, फिर मैंने सही किया। अब जो है, हाँ दोस्तों, अब हम लोग आ गए हैं लॉगिन पेज पे। लॉगिन पेज पे आने के बाद जो है आपको इस तरीके का कुछ डैशबोर्ड दिखेगा। सिंपली आपको जो है रिटर्न फाइल करना है तो फाइल नाउ पे जाने का। यहाँ 2024-25 असेसमेंट ईयर। अब इनकम टैक्स में क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। असेसमेंट ईयर जो होता है वो आपका फाइनेंशियल ईयर और असेसमेंट ईयर इनकम टैक्स में किस तरीके से होता है, ये हमारा एक टॉपिक हो गया यहाँ लर्निंग का। तो सपोज़ आपका असेसमेंट ईयर है 2025 2026, तो इसका मतलब आपका फाइनेंशियल ईयर होगा 2023, सॉरी 2024 2025, 2025। थोड़ा आप हैंडराइटिंग इग्नोर कीजिएगा मेरी, क्योंकि मेरी हैंडराइटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी है, तो इसको आप इग्नोर कर सकते हैं। तो 2025-26 जो आपका असेसमेंट ईयर है, 2024-25 उसका फाइनेंशियल ईयर है, एक साल पीछे चलता है। इन शॉर्ट इनकम टैक्स का बोलना ये है कि जो 31 मार्च 24 से जो आप एक अप्रैल 2024 से जो आप 31 मार्च 2025 तक जो आपने कामकाज किया, उसका असेसमेंट ईयर 25-26 में आप आईटीआर फाइल कर रहे हो। सिंपल सी भाषा में ये है। तो आप ये समझ लो कि ये थर्टी फर्स्ट मार्च 25 है, ये लास्ट है, यहाँ से फाइनेंशियल ईयर आपका एंड हो गया और ये जो है ये असेसमेंट ईयर हुआ। ठीक है, आप यहाँ तक का ब्यौरा यहाँ दे रहे हो, फाइनेंशियल ईयर का ब्यौरा असेसमेंट ईयर में दे रहे हो, फाइनेंशियल ईयर का ब्यौरा असेसमेंट ईयर में दे रहे हो। सिंपल, इतना सा आपको याद रखना है। क्या याद रखना है आपको? फाइनेंशियल ईयर का ब्यौरा मैं असेसमेंट ईयर में दे रहा हूँ, तो आपको सिंपली याद रहेगा कि भैया 25-26 का असेसमेंट है, मतलब 24-25 का ब्यौरा मैं दे रहा हूँ। ठीक है, इससे ज़्यादा उसमें कुछ नहीं।
वापस आते हैं अपने आईटीआर के डैशबोर्ड के ऊपर। तो मैं आ गया यहाँ पर। यहाँ पे मेरा जो है 2024 ऑनलाइन मैं फिल करना चाहता हूँ कि ITR-1 आप ऑनलाइन फिल कर सकते हैं। ऑनलाइन फिल करने के बाद स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे क्लिक कीजिएगा। आपका जो है इंडिविजुअल है तो इंडिविजुअल, एच यू एफ है तो एच यू एफ, अदर है तो अदर। फॉर्म यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है ITR-1, क्योंकि हमको ITR-1 ही फिल करना है। बाकी के भी फॉर्म्स हैं वहाँ बिजनेस वगैरह के लिए, कुछ कैपिटल गेन्स के लिए भी हैं, तो वो चीज़ें अपन बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम लोग ITR-1 की बात कर रहे हैं। मैं क्यों फाइल करना चाहता हूँ रिटर्न, ये मेरे से पूछा जा रहा है। तो are you filing the income tax return और एनी ऑफ द फॉलोइंग, इस इन, इन कारणों की वजह से आप फाइल कर रहे हो, तो आप पढ़िए क्या कारण है। Taxable income is more than basic exemption. Basic exemption 2.5 lakh रुपए से आपकी इनकम ज़्यादा है, इसलिए आप आईटीआर फाइल कर रहे हो। बेसिक सा ये बोलना है तो जी हाँ। उसके अलावा आप कोई जो है ऑर्डर कोई है उस कारण आप फाइल कर रहे हो, नहीं, आपका बेसिक आपका टैक्सेबल इनकम मोर देन 2.5 लाख, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। सिंपल सिंपल बातों में बात करें तो अब यहाँ से जो है मेरी कुछ प्री फिल्ड डेटा जो है वो आ गया, ठीक है। प्री फिल्ड डेटा आ गया। प्री फिल्ड डेटा क्या है, जैसे कि मेरी ये कुछ इनकम जो है वो ऑटोमेटिक मेरे पैन कार्ड से फैच होके आ गई है। तो आप चाहें तो इसको एज इट इज़ फाइल कर सकते हो या आपके पास कुछ चेंजेस हैं तो पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन देखते हैं। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपकी सब बेसिक बेसिक डिटेल्स है। यहाँ से आप जो है nature of employment, private, public, state government, self business तो नहीं डाल सकते क्योंकि ITR-1 है ये। ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद जो है आप अपना रिफंड वाला अकाउंट जिसमें आपका टीडीएस का रिफंड आएगा वो वैलिडेट करेंगे। कंफर्म करने के बाद जो है आप नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट, चलो अपन यहाँ पे जो है पब्लिक सेक्टर सिलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि अपना जो है पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर है, सॉरी प्राइवेट सेक्टर सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद ओल्ड रिजीम, न्यू रिजीम ये आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी होगी। कंफर्म करने के बाद जो है मेरा अगला टैब ओपन हो जाता है जहाँ पे मेरी प्रीफिल्ड इनकम है। अगर आप यहाँ पे कुछ चेंजेस करना चाहते हैं प्रीफिल्ड इनकम में तो क्लिक करके आप उसको चेंज भी कर सकते हो या तो फिर आप उसको एज इट इज़ भी बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो हम लोग जो हैं अभी, तो माफ़ कीजिएगा दोस्तों एक कॉल आ गया था मुझे। मैं जो है बात कर रहा था कि यहाँ पे आपका जो है आपको अगर इनकम प्लस माइनस करनी है तो आप स्किप क्वेश्चन सारे करके यहाँ पे आप अपने इनकम वाले टैब पे आ सकते हैं। जैसे मेरे को सैलरी की इनकम कम ज़्यादा करनी है तो मैं वो कर सकता हूँ। उसके अलावा मान के चलो मुझे अदर सोर्सेज की कोई इनकम डालनी है, रेंट, इंटरेस्ट वगैरह, वो मैं ऐड कर सकता हूँ। सेविंग की एग्जम्प्ट इनकम कोई डालनी है, खेती किसानी हो गया मेरा, या और भी सेक्शन 10 की कोई इनकम है वो मेरे को डालनी है तो मैं डाल सकता हूँ। अदरवाइज मैं कंफर्म करके आगे बढ़ सकता हूँ। अभी मैं ये फाइनल रिटर्न मेरा फाइल नहीं कर रहा हूँ, मैं खाली आपका पर, आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। डिडक्शन हो गया मेरे एटी सी वगैरह के जो हो गए, एल आई सी प्रीमियम्स हो गए, मेडिक्लेम वगैरह हो गए, वो सारे डिडक्शंस मैं यहाँ पे ले सकता हूँ। उसके अलावा मैं A T T T A, T T B के जो इंटरेस्ट के डिडक्शंस है वो ले सकता हूँ। आपको वो डिडक्शंस के लिए स्पेसिफिक एक वीडियो मेरे को बना के देना पड़ेगा। ये वीडियो हम लोग खाली आईटीआर फाइलिंग के बारे में जान रहे हैं। आपको फॉर्म 16 में यूजुअली डिडक्शंस मेंशन होते हैं तो आपको एज इट इज़ उसको यहाँ पर फाइल कर देना है।
तो बस उसके बाद जो है हम लोग अगले टैब की तरफ जाते हैं। अगला टैब जो है वो हमारा होने वाला है टैक्स पेड, यानी जो टीडीएस आपका कटा है वो ये टैक्स पेड में ऑटोमेटिक मेंशन हो जाएगा। मेरे केस में भी वो मेंशन हो जाएगा। अभी कुछ सिस्टम के कुछ अभी एरर्स चल रहे हैं, क्यों? क्योंकि अभी जो है अपडेट हो रही है साइट, लोगों के आईटीआर अब जाना चालू होंगे तो वैसे वैसे टीडीएस रिफ्लेक्ट होगा। आपने शुरू में मैं नोटिस किया होगा एक सात हज़ार का टीडीएस मेरा भी दिख रहा था। टोटल टैक्स लायबिलिटी ऊपर जो आपने डेटा डाला है वहाँ से कैलकुलेट होगी। टैक्स पेड यानी जो टीडीएस कटा है plus advance tax plus minus okay, या तो आपको रिफंड बनेगा या तो फिर आपको पे करना पड़ेगा। ये टैब पे क्लिक करने के बाद अभी जैसे जीरो जीरो की लायबिलिटी वगैरह सब आ रही है, आप जैसे ही कंफर्म करेंगे आपको जो है वो बोल देगा कि अब ओके की रिपोर्ट है, आप जो है प्रोसीड कीजिए। प्रोसीड करने के बाद आप आधार ओटीपी से वेरीफाई करेंगे, आपका आईटीआर जो है फाइल हो जाएगा। बस इतना ही था इस वीडियो में, और जो है हमने बहुत कोशिश की कि आपको ITR-1 जो है वो अच्छे से समझा दिया जाए। तो बस ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye, take care and बस टेक केयर।